आज हम एक रेखाचित्र देखेंगे जिसका नाम है रजिया। इसके लेखक है रामबृक्ष बेनीपुरी। चलो इस रेखाचित्र के कुछ विकल्प प्रश्न देखते हैं। इसका पहला प्रश्न है, श्री बेनीपुरी जी का जन्म हुआ था कब? इसमें ऑप्शन गलत है, इसका सही आंसर होगा 1899। दूसरा प्रश्न है, उनके पिता थे श्री फुलवंत सिंह। वे हिंदी साहित्य जगत में सिद्धहस्त लेखक माने जाते हैं। किस क्षेत्र में? रेखाचित्र, शब्द चित्र में। उन्होंने संपादन किया था किस मासिक पत्रिका का? उन्होंने हिमालय मासिक पत्रिका का संपादन किया था। उनका नाम किसके संस्थापकों के सम्मान सम्मान के साथ लिया जाता है? उनका नाम बिहार हिंदी साहित्य सम्मेलन में सम्मान के साथ लिया जाता है। वे अखिल भारतीय हिंदी साहित्य सम्मेलन के प्रचार मंत्री थे। कब? उन्नीस सौ उनतीस में। वे पार्लियामेंट्री बोर्ड के अध्यक्ष रहे। किस दल की? अखिल भारतीय कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी बिहार के। उन्नीस सौ अड़तालीस पचास में उनकी रचना है, उनकी रचना है गेहूं और गुलाब। उनकी अधिकांश प्रसिद्ध कृतियाँ लिखी गई है कहाँ? कारावास में। उनके निबंधों में आनंद मिलता है कैसा? व्यंग्य और विनोद का। बेनीपुरी को डेढ़ साल की कठोर सजा मिली थी किस पर? इनकलाब जिंदाबाद पर। उनकी भाषा शैली में भरपूर है, उनकी भाषा शैली में भरपूर है चित्रोपमता। उनका देहावसान हुआ था कब? उनका देहावसान हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में। बचपन के समय किसकी स्मृति ताया हो उठी? बचपन के समय रजिया की स्मृति ताया हो उठी। लड़की कितनी दूरी पर खड़ी थी? लड़की दो तीन गज की दूरी पर खड़ी थी। कौन आंखों में जुगो कर रखती थी? लेखक को आंखों में जुगो कर उनके मासी रखती थी। वह मेरे आंगन में बाजार पसार कर बैठी थी। किसका? चूड़ियों का। प्रश्नों का उत्तर रजिया कैसे देती थी? प्रश्नों का उत्तर रजिया गर्दन हिलाकर देती थी।
बबुआ जी रजिया से ब्याह कीजिएगा, कौन बोली? उसकी माँ ने बोली, रजिया की माँ ने बोली। रजिया के हाथ चूड़ियाँ पहनना किसे पसंद थी? रजिया के हाथ से चूड़ियाँ पहनना नई बहुओं को पसंद थी। कौन उसके पीछे पड़ रहा था? हसन उसके पीछे पड़ रहा था। इस मजदूर इस मजदूर को कहाँ से उठा लाई हेरे, किसका कथन है? यह कथन है रामबृक्ष बेनीपुरी का। बाबू वह औरत आपको बुला रही है, कौन बोला? एक बच्चा बोला। को, को कौन कह उठी सलाम मालिक? रजिया कह उठी सलाम मालिक। अगला प्रश्न है, रजिया ने लेखक के हाथ में क्या रखा? रजिया ने लेखक के हाथ में चूड़ियाँ रखा। रामबृक्ष बेनीपुरी किस युग के साहित्यकार थे? रामबृक्ष बेनीपुरी शुक्लोत्तर युग के साहित्यकार थे। उनका जन्म हुआ उनका जन्म हुआ बिहार में। रामबृक्ष बेनीपुरी का जन्म स्थान है बेनीपुर। उन्होंने समाचार पत्र निकाला उन्होंने समाचार पत्र निकाला, युवक नामक समाचार पत्र निकाला। उनका पतितों का देश है उनका पतितों का देश है उपन्यास। रामबृक्ष बेनीपुरी की रचनाएं प्रकाशित हैं, उनके सौ रचनाएं प्रकाशित हैं। इनकी स्मृति में डाक टिकट जारी किया गया डाक टिकट जारी किया गया 1999 में। अखिल भारतीय रामबृक्ष बेनीपुरी सम्मान किसके द्वारा प्रतिवर्ष दिया जाता है? बिहार सरकार द्वारा प्रतिवर्ष दिया जाता है। बेनीपुरी ने अपने निबंध गेहूं और गुलाब में किस शैली का प्रयोग किया है? गेहूं और गुलाब में प्रतीकात्मक शैली का प्रयोग किया है। रामबृक्ष बेनीपुरी बिहार विधानसभा के सदस्य चुने गए कब? रामबृक्ष बेनीपुरी नाइनटीन फिफ्टी सेवन ईस्वी में बिहार विधानसभा के सदस्य चुने गए थे। ये कितने वर्ष की आयु में पत्र पत्रिकाओं में लिखने लगे थे? ये पंद्रह वर्ष की आयु में पत्र पत्रिकाओं में लिखने लगे थे। सीता की माँ किस विधा की रचना है? सीता की माँ रामबृक्ष बेनीपुरी की नाटक है। बेनीपुरी जी ने पत्रिकाओं का संपादन किया। बालक, तरुण भारत, युवक, डी सभी। इसका सही आंसर है डी सभी।
इनको भाषा का क्या माना जाता है? इनको भाषा का जादूगर माना जाता है। इनके द्वारा प्रयुक्त खड़ी बोली में विद्यमान है सरलता, सुबोधता, सजीवता, डी सभी। इसका सही आंसर है डी सभी। बेनीपुरी जी ने किस विधा में अपनी लेखनी चलाई? बेनीपुरी जी ने निबंध, उपन्यास, कविता, डी सभी। इसका सही आंसर है डी सभी। सभी विधा में अपनी लेखनी चलाई। उनका लालन पालन किसकी देखरेख में हुआ? बेनीपुरी जी का लालन पालन अपनी मौसी की देखरेख में हुआ। इन्होंने अध्ययन छोड़ दिया कब? इन्होंने अध्ययन छोड़ दिया 1920 ईस्वी में। इन्होंने हिंदी साहित्य सम्मेलन से उपाधि प्राप्त की विशारद। किसके अध्ययन से इनकी रुचि साहित्य में हुई? रामचरितमानस। तुलसीदास के रामचरितमानस के अध्ययन से इनकी रुचि साहित्य में हुई है। इनकी अधिकांश रचनाएं लिखी गई है जेल में। इन्होंने निबंध लिखा गेहूं और गुलाब, वंदे वाणी विनायकों, मसाल, डी सभी। इसका सही आंसर है डी सभी। माटी की मूरत किस विधा की रचना है? माटी की मूरत उनकी रेखाचित्र है। मील के पत्थर किस विधा में लिखी गई है? मील के पत्थर संस्मरण है। चिता के फूल है, चिता के फूल है कहानी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.